स्वामी रामानंद तीर्थ मराठवाड़ा विश्वविद्यालय नांदेड़, कैलाशवासी वेंकटराव देशमुख महाविद्यालय बाबड़गांव। मैं डॉक्टर माधव गायकवाड़ आपका स्वागत करता हूँ। बीए द्वितीय वर्ष सत्र तीसरे अर्थात थर्ड सेमेस्टर, विषय है हिंदी ऐच्छिक, पाठ्यक्रम का नाम है मध्ययुगीन काव्य, पेपर क्रमांक है पाँच। इसके अंतर्गत इससे पहले हमने नामदेव के नाम स्मरण की महत्ता को देखा है। अब नामदेव के पाठ्यक्रम में जो अगली कड़ी है गुरु की महत्ता, इसके संदर्भ में हमें जानना है। मित्रों, भारतीय संत परंपरा में गुरु महत्ता को अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रहा है। विशेषतः निर्गुण संतों की परंपरा में गुरु को अत्यंत महत्व दिया गया है। इस अंग में कबीर ने भी गुरु की महत्ता को वर्णित किया है। साथ ही रैदास ने भी गुरु की महत्ता को वर्णित किया है और नामदेव ने भी गुरु की महत्ता को वर्णित किया है। संत नामदेव ने बताया है कि इस संसार में गुरु के समान कोई दूसरा हितैषी और अपना सगा नहीं है। इसीलिए अपना तन मन और सर्वस्व गुरु के प्रति समर्पण करना यह हर एक व्यक्ति का या जीव का काम है या कर्तव्य है। क्षण भर में ही अपनी कृपा से मनुष्य को देवता बनाने में समर्थ करने वाले गुरु ही होते हैं। गुरु की महिमा अनंत है और इसे वही समझ सकता है जिसके ज्ञान चक्षु खुल गए हो। गुरु की कृपा जिस व्यक्ति पर होती है उसके जीवन में अंधेरा नहीं होता है, अतः उसका जीवन प्रकाशमय होता है। गुरु ही अपने शिष्य के अंतर की ज्योति को प्रज्वलित करने में समर्थ होते हैं। उपदेश, गुरु का उपदेश कानों में पड़ते ही शिष्य समस्त प्रकार के संसारिक बंधनों से मुक्त हो जाते हैं और दुखों पर प्रहार करने की योग्यता उनमें निर्माण होती है। अतः गुरु जो है, गुरु ही इस विश्व को किस प्रकार से जानना है यह हमें बताते हैं या सिखाते हैं। गुरु की वाणी ही उस संशय को नष्ट करने में समर्थ है जो समस्त संसार को अपने कठोर पाश में आबद्ध किए हुए हैं। गुरु यह जीवन का मूल मंत्र है और यही मूल मंत्र किस प्रकार से अपनाना है, इसका प्रत्यक्ष उदाहरण पाठ्यक्रम में जो पंक्तियां पद दिए हैं उसके संदर्भ में यह अनुभव किया जा सकता है। अब हमारे पाठ्यक्रम में जो पंक्तियाँ हैं वह इस प्रकार से हैं। सफल जन्मु मो कौ गुर कीना, दुख बिसारी सुख अंतरी लीना। ज्ञान अंजुनु मो कौ गुरी दीना, राम नाम बिनु जीवनु मनहीना। नाम देई सिमरण करी जाना, जग जीवन शिवजू समाना। इसका अर्थ यह है, सफल जन्मु मो को गुर कीना, गुरु के बिना जीवन को सफल करना यह असंभव है। अतः हमारा जो जीवन है सफल करने में गुरु का ही हाथ होता है, गुरु ही उसे सफल करते हैं। जीवन सफल कैसे होता है ये अगली पंक्ति में बताते हैं। दुख बिसारी सुख अंतरी लीना, हमें दुख भुलाकर अंतर्गत सुख जो निर्माण करते हैं, जो हमें डालते हैं अंतर्गत सुख, वह गुरु ही है। दुख बिसारी सुख अंतरी लीना, दुख को भुलाकर आंतरिक सुख को या अंतर्गत सुख निर्माण करना, यह केवल मात्र गुरु ही बताते हैं। क्या करते हैं गुरु? ज्ञान अंजनु मुख को गुरी देना। ज्ञान रूपी जो अंजन है जो आंखों में डाला जाता है, और इसी ज्ञान रूपी अंजन के कारण हम दुख और सुख को परखने का काम करते हैं। जो व्यक्ति ज्ञान के अंजन के माध्यम से सुख और दुख में अंतर करता है, वही व्यक्ति जीवन में सफल होता है। राम बिनु जीवनु मनहीना, राम के बिना अपना जीवन जो है यह हीन है, शुष्क है, रेत के समान है। अंतिम पंक्ति में कहते हैं नामदेव, नामदेई सिमरण करी जाना। नामदेव कहते हैं स्मरण करते जाना है, नाम स्मरण करते जाना है। जग जीवन शिव जीव समाना, ये जग जो है, ये जीवन जो है, इस जीवन में शिव जीव समाना, सभी जीव समा जाते हैं, जो कि आनंद को साथ लेकर गुरु की महत्ता के कारण ही हमारा जीवन सफल होता है। ये हो गया गुरु की महत्ता का वर्णन तथा विश्लेषण। अभी अगली कड़ी में जो है, अगली कड़ी में देखेंगे सत्संग की महत्ता। धन्यवाद।